चलो जेनेटिक्स ही पढ़ा दे रहे हैं पहले, ठीक है। जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन, तीन चैप्टर हमारे पास हैं। बड़ी यूनिट है, करीब आप कह सकते हैं सत्रह से लेकर बीस सवाल आपके एग्जाम में आएंगे। सत्रह से लेकर बीस सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। टाइम हो रहा है दो बजकर पैंतालीस मिनट। तो 1953 में डबल हेलिकल मॉडल दिया गया डीएनए का, तो आप सभी जानते हैं ना, वाटसन और क्रिक ने डबल हेलिकल मॉडल दिया था डीएनए का। और इस काम के लिए, इस काम के लिए उनको नोबेल प्राइज दिया गया ना 1953 में। Proposal of <clears throat> double helical structure of DNA and the replication scheme, replication scheme भी इन्होंने ही दी थी। अब इनको दिया गया नोबेल प्राइज 1962 में, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नोबेल प्राइज वाटसन, क्रिक और विल्किंस को दिया गया था 1962 में। तो चैप्टर हमारा है principles of inheritance and variation, ठीक है। Principle of inheritance and variation में सबसे पहली बात, 8000 से 1000 बिफोर क्राइस्ट ह्यूमन ये जानता था कि वेरिएशन का एक कारण छिपा हुआ है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। आर्टिफिशियल सिलेक्शन और डोमेस्टिकेशन के द्वारा साहीवाल काऊ को पंजाब में डेवलप किया गया, साहीवाल काऊ को पंजाब में डेवलप किया गया। ग्रेगर मेंडल की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने गार्डन पीस पाइजम सटाइवम पे सात साल तक 1856 से अठारह तक एक्सपेरिमेंट किए थे, ठीक है। 1856 से अठारह तक इन्होंने सेवन कैरेक्टर लिए थे, seed shape, seed colour, flower colour, pod shape, pod colour, flower position और स्टेम की हाइट, जिनमें एक डोमिनेंट ट्रेट थी और दूसरी रिसेसिव ट्रेट थी। आपको ध्यान ये रखना है <clears throat> कि सीड कलर में येलो डोमिनेट होता है, ग्रीन रिसेसिव होता है, और पॉड कलर में ग्रीन डोमिनेट होता है, येलो रिसेसिव होता है। फ्लावर पोजीशन में एक्सियल डोमिनेट करता है और टर्मिनल रिसेसिव होता है। पॉड शेप में फुल डोमिनेट होता है, कॉन्स्ट्रिक्टेड रिसेसिव होता है। ये कुछ टर्म है जो आप ध्यान रखेंगे यहाँ पर। मेंडल पहली बार थे जिन्होंने मैथमेटिक्स का यूज किया था, फर्स्ट टाइम इन्होंने मैथमेटिक्स का यूज किया था बायो की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक, बायो की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इन्होंने, मेंडल ने 14 true breeding, true breeding pea plant varieties को यानी होमोजाइगस वेराइटीज को सेलेक्ट किया था। यहाँ पर भी आपको वही करेक्टर दिए गए और कंट्रास्टिंग ट्रेट दिए गए, जो पहले लिखा गया और डोमिनेंट और जो बाद में लिखा गया वो रिसेसिव हो जाएगा, ठीक। तो सेवन कैरेक्टर मेंडल के द्वारा यहाँ पर स्टडी किए गए थे। इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन का मतलब होता है बेटा कि अगर हम एक कैरेक्टर के लिए स्टडी करते हैं तो उसे इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन या मोनो हाइब्रिड क्रॉस का नाम दिया जाता है, ठीक है। इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन या मोनो हाइब्रिड क्रॉस के नाम से हम जानते हैं। तो मोनो हाइब्रिड क्रॉस में आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, इन्होंने फैक्टर के बारे में बताया है ना, उन्होंने फैक्टर के बारे में बताया जिनको आज हम जीन के नाम से जानते हैं।
ठीक है, gene are unit of the inheritance. ठीक है, और जो जीन कोड करते हैं एक पेयर कंट्रास्टिंग ट्रेट के लिए उन्हें एलील कहते हैं। Allele are the slightly different form of the same gene. एक ही जीन की दो स्लाइटली डिफरेंट फॉर्म होते हैं। जैसे कैपिटल टी और स्मॉल टी की बात करें तो capital T and small T are alleles of each other. अब एलील के जो पेयर होते हैं, है ना, उन्हें जीनोटाइप के नाम से जाना जाता है, उन्हें जीनोटाइप कहते हैं। अगर दोनों एलील एक ही तरह के तो उन्हें होमोजाइगस कहते हैं, और अगर एलील अलग अलग तरह के तो उन्हें हेट्रोजाइगस कहा जाता है ना, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी से हेट्रोजाइगस के नाम से जाना जाएगा। मोन अच्छा एक चीज़ और यहाँ पर आप ध्यान देंगे, मोनो हाइब्रिड क्रॉस की अगर बात करें तो फिनोटाइप का रेशियो थ्री टू वन आता है और जीनोटाइप का ratio one is to two is to one आता है। यही आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। पनेट स्क्वायर को British geneticist Reginald C Punnett के द्वारा डेवलप किया गया। ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जिससे हम सभी पॉसिबल जीनोटाइप की प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, सभी जीनोटाइप की प्रोबेबिलिटी को कैलकुलेट किया जा सकता है। अब जो capital T capital T capital T small T small T small T का रेशियो आता है उसको हम मैथमेटिकली बाइनोमियल एक्सप्रेशन के द्वारा भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, बाइनोमियल थ्योरम के द्वारा भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर हम F1 या F2 plant का क्रॉस ड्वार्फ प्लांट से कराते हैं, ठीक है, रिसेसिव पेरेंट से कराते हैं, तो उसे टेस्ट क्रॉस के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर एक टेस्ट क्रॉस आपको दिखाई भी गया है। आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर सारे फ्लावर या सारे प्रोजिनी डोमिनेंट होंगे तो अननोन अननोन जो जीनोटाइप है वो होमोजाइगस डोमिनेंट होगा, और अगर आधे डोमिनेंट और आधे रिसेसिव हैं तो अननोन प्लांट हेट्रोजाइगस होगा। बस टेस्ट क्रॉस में इतनी चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस के आधार पर मेंडल ने दो जनरल रूल दिए थे जिनको हम कहते हैं रूल और लॉज ऑफ इनहेरिटेंस। पहला लॉ को लॉ ऑफ डोमिनेंस और दूसरे को लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंस में तीन चीजें बताई गई, character are controlled by discrete unit called factor, factor pair में पाए जाते हैं और डिसिमिलर पेयर में एक डोमिनेट करता है और दूसरा रिसेसिव होता है। लॉ ऑफ डोमिनेंस हमें ये एक्सप्लेन करता है, लॉ ऑफ डोमिनेंस एक्सप्लेन करता है कि एक कैरेक्टर ही क्यों एक्सप्रेस होता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस में एफ वन जनरेशन में और दोनों कैरेक्टर क्यों एक्सप्रेस होते हैं एफ टू जनरेशन में। साथ ही साथ ये एक्सप्लेन करता है थ्री टू वन रेशियो को, law of dominance three to one ratio को एक्सप्लेन करता है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन की अगर बात करें तो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहता है कि allele do not show any blending, allele में ब्लेंडिंग नहीं होती है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात करें तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहाँ पर मिलेगा, स्नैपड्रैगन या एंटीराइनम या फिर flower colour of the dog flower. यहाँ पर अगर आप देखें तो जब रेड और व्हाइट के बीच क्रॉस कराया जाता है तो एफ वन जनरेशन में हमें पिंक मिलते हैं, जबकि रेड मिलना चाहिए था। और जब पिंक की सेल्फिंग कराई जाती है तो हमें रेड, पिंक और व्हाइट तीनों तरह के फ्लावर यहाँ पर मिल जाते हैं, जहाँ पर फिनोटाइप का ratio one is to two is to one और जीनोटाइप का ratio one is to two is to one आता है, जबकि फिनोटाइप का ratio three is to one आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं आता है, ऐसा नहीं आता। तो एक्सप्लेनेशन क्या है इसका? कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस का एक्सप्लेनेशन ये बताया गया कि जो मॉडिफाइड एलील होता है वो तीन चीजें कर सकता है, नॉर्मल या लेस एफिशिएंट एंजाइम बना सकता है, नॉन फंक्शनल एंजाइम बना सकता है, या एंजाइम का फॉर्मेशन नहीं करेगा। अब ये जो एग्जाम्पल हमारे पास है बेटा इनकम्प्लीट डोमिनेंस का स्नैपड्रैगन, वहां पर जो रिसेसिव ट्रेट दिखाई दे रही है उसका कारण है नॉन फंक्शनल एंजाइम या नो एंजाइम, यानी ये जो तीन कारण इन दोनों में से एक कारण हो सकता है, ठीक, इन दोनों में से कोई एक कारण हो सकता है। कोडोमिनेंस, कोडोमिनेंस, ठीक है, कोडोमिनेंस की अगर हम बात करें तो कोडोमिनेंस में क्या होता है बेटा, देखो अगर F one resemble either of two parent that is dominance, अगर दोनों के बीच में है तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस, लेकिन कोडोमिनेंस में एफ वन दोनों पेरेंट से रिजेम्बलेंस शो करता है और इसका एग्जाम्पल है ABO blood grouping, ABO blood grouping in human being. ABO blood grouping को आई जीन कंट्रोल करता है, ठीक है, और ये जो आई जीन होता है बेटा इसके तीन एलील होते हैं, आई ए, आई बी और आई ए, तीन एलील यहाँ पर पाए जाते हैं। अब जो यहाँ पर इनकम्प्लीट डोमिनेंस की हम बात करते हैं बेटा, तो इनकम्प्लीट सॉरी कोडोमिनेंस की अगर हम बात करें तो कोडोमिनेंस में जो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग है यहाँ पर सिक्स डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनते हैं, यानी सिक्स डिफरेंट टाइप के जीनोटाइप होते हैं एबीओ ब्लड ग्रुपिंग में। और फिनोटाइप की अगर बात करें तो फिनोटाइप यहाँ पर चार होते हैं। तो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग में एक जीन होता है, तीन एलील होते हैं, चार फिनोटाइप होते हैं और छह जीनोटाइप होते हैं, तेरह सौ छियालीस आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। एक क्या है जीन, तीन क्या है एलील, चार क्या है फिनोटाइप और छह क्या होते हैं जीनोटाइप होते हैं। तो गैप जी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो एक दो तीन चार पाँच और ये हो जाएगा यहाँ पर छः, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं क्योंकि ये कॉमन है। ये देखो ये वाला जो है ये यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है, इसलिए one two three four five six. और अगर आप ब्लड ग्रुप देखो तो ए ब्लड ग्रुप एक हो गया, बी ब्लड ग्रुप दूसरा हो गया, ए बी तीसरा हो गया और चौथा हो गया हमारे पास, चौथा हो गया ओ ब्लड ग्रुप। तो ये जो ब्लड ग्रुप होते हैं ये होते हैं फिनोटाइप, इन्हीं को हम फिनोटाइप कहते हैं, ठीक है। तो चार फिनोटाइप हो गए, छह जीनोटाइप हो गए। अब एबीओ जो ब्लड ग्रुप होता है बेटा, यहाँ पर ये मल्टीपल एलिलिज्म का भी केस होता है, ये डोमिनेंस का केस भी है, इन कंप्लीट डोमिनेंस का केस भी है, डोमिनेंस कंप्लीट डोमिनेंस का, कोडोमिनेंस का, मल्टीपल एलिलिज्म तीनों का केस है। लेकिन मल्टीपल एलील आपको कब मिलेंगे? जब आप पॉपुलेशन स्टडी करेंगे, क्योंकि एक इंडिविजुअल में मैक्सिमम दो एलील प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। अब देखो starch synthesis in pea seed is controlled by one gene, ठीक है, और इसके दो एलील होते हैं capital B and small B. ये जो starch synthesis in pea seed होता है बेटा, starch synthesis in pea seed की अगर हम बात करें तो स्टार्च ग्रेन साइज जो होता है इसके हिसाब से ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो करता है। स्टार्च ग्रेन साइज के हिसाब से ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो करता है। और अगर हम स्टार्च <clears throat> अगर हम सीड के शेप की बात करें तो सीड के शेप के हिसाब से ये डोमिनेंस शो करता है। Inheritance of two gene, two gene मतलब डाई हाइब्रिड क्रॉस की हम बात कर रहे हैं, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस में जो फिनोटाइप का रेशियो है nine is to three is to three is to one आता है और यही आपसे एग्जाम में पूछा भी जाता है। डाई हाइब्रिड क्रॉस के आधार पर मेंडल ने दिया था law of independent assortment, law of independent assortment जिसे सेकंड सेट ऑफ जनरलाइजेशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहा जाता है इसे। क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस की अगर हम बात करें, मेंडल ने अपने वर्क को 1865 में पब्लिश किया, लेकिन इनके काम पे सन 1900 तक किसी ने ध्यान नहीं दिया था क्योंकि कम्युनिकेशन उतना आसान नहीं था। उनका जो जीन या फैक्टर का कॉन्सेप्ट था <clears throat> स्टेबल यूनिट के रूप में, ये आ, उनके जो समकालीन वैज्ञानिक थे उनको समझ में नहीं आया क्योंकि नेचर में वेरिएशन पाई जाती थी। तीसरी चीज़, मेंडल का जो मैथमेटिक्स का यूज था ये नया था बायो में और ये इनके समकालीन वैज्ञानिकों के द्वारा एक्सेप्टेबल नहीं था। साथ ही मेंडल ने जिन फैक्टर के बारे में बताया उनके लिए कोई फिजिकल प्रूफ ये प्रोवाइड नहीं कर सके। ये चार कारण थे मेंडल के फेल होने के सन 1900 में। तीन साइंटिस्ट डेवरीज, कोरेंस और सेरमाक ने इंडिपेंडेंटली मेंडल के रिजल्ट को रीडिस्कवर कर दिया, रीडिस्कवर कर दिया था। 1902 तक, 1902 तक क्रोमोसोम के मूवमेंट को मियोसिस के दौरान खोजा जा चुका था। Sutton and Boveri, Sutton and Boveri ने पता लगाया कि जो क्रोमोसोम का बिहेवियर होता है वो जीन के बिहेवियर के पैरेलल होता है और इन्होंने क्रोमोसोम के मूवमेंट के द्वारा मेंडल के लॉ को एक्सप्लेन किया, ठीक है, जिसे हम कहते हैं chromosomal theory of inheritance, chromosomal theory of inheritance का नाम दिया जाता है। तो Sutton and Boveri, Sutton and Boveri ने बताया क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में, ठीक, क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में, और इसका जो एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन है ये टी एच मॉर्गन के द्वारा दिया गया, टी एच मॉर्गन के द्वारा दिया गया। टी एच मॉर्गन ने फ्रूट फ्लाई ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट क्यों किया, क्योंकि इसे आसानी से सिंपल सिंथेटिक मीडियम में ग्रो करा सकते हैं। लाइफ स्पैन केवल टू वीक की होती है और सिंगल मेटिंग में लार्ज नंबर में फ्रूट फ्लाई प्रोड्यूस होती है। जो मेल का साइज होता है वो छोटा होता है, फीमेल का साइज बड़ा होता है, तो यहाँ पर क्लियर डिफ्रेंसिएशन होता है सेक्सेस का। और साथ ही इनमें कई हेरिडिटरी वेरिएशन पाई जाती है जिन्हें लो पावर के माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है।
अब बात करते हैं यहाँ पर लिंकेज और रिकॉम्बिनेशन के बारे में। लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन। मॉर्गन ने ड्रोसोफिला के अंदर डाई हाइब्रिड क्रॉस कराए और उन जीन पे स्टडी किया जो सेक्स लिंक्ड जीन थे, ठीक है, सेक्स लिंक्ड जीन थे। लेकिन इनको जो रेशियो मिला वो नाइन थ्री थ्री वन का रेशियो डाई हाइब्रिड क्रॉस में नहीं मिला, कुछ अलग रेशियो मिला। मॉर्गन ने जो जीन लिए थे वो जीन एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे, ठीक है, एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड थे। तो मॉर्गन ने दो टर्म दिए, लिंकेज टर्म दिया और इन्होंने रिकॉम्बिनेशन टर्म भी दिया। लिंकेज टर्म फिजिकल एसोसिएशन को बताने के लिए और recombination term non parental gene combination को समझाने के लिए दिया। अब यहाँ पर आपके पास दो क्रॉस हैं, क्रॉस ए और क्रॉस बी। क्रॉस ए की अगर हम बात करते हैं बेटा तो क्रॉस ए में वाई और डब्ल्यू के बीच आप डिस्टेंस देखिए कम है और क्रॉस बी में डब्ल्यू और एम के बीच की डिस्टेंस ज़्यादा है। तो जब वाई और डब्ल्यू के बीच पूछा जाएगा एफ टू जनरेशन में पेरेंटल टाइप कितने होंगे तो 98.7 और रिकॉम्बिनेंट 100 में से घटा लेना। क्रॉस बी में डब्ल्यू और एम के बीच पेरेंटल 62.8 है और रिकॉम्बिनेंट 37.2 है, यानी जितना ज़्यादा जीन नज़दीक होंगे पेरेंटल टाइप उतने ही ज़्यादा होंगे, ठीक है। ये हमारा केस हो गया, यानी हम कह सकते हैं strength of linkage between Y and W is higher than W और एम। डब्ल्यू और एम के बीच में जो लिंकेज है उसकी तुलना में वाई डब्ल्यू के बीच लिंकेज ज़्यादा है, क्योंकि वाई और डब्ल्यू एक दूसरे के नज़दीक आपको दिखाई दे रहे हैं। पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस का मतलब होता है कि अगर किसी एक कैरेक्टर को किसी एक कैरेक्टर को अगर तीन या तीन से ज़्यादा जीन कंट्रोल करते हैं तो उसे पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस कहा जाता है। जैसे human skin colour, human height है ना, ह्यूमन स्किन कलर और ह्यूमन हाइट, ये ऐसे एग्जाम्पल हैं जो पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस है जिनको तीन या तीन से ज़्यादा जीन कंट्रोल करते हैं। और यहाँ पर जो एलील का इफेक्ट होता है वो एडिटिव होता है। जैसे अगर ह्यूमन के स्किन कलर की बात करें तो स्किन कलर को तीन जीन कंट्रोल करते हैं ए बी सी। इनके तीन डोमिनेंट फॉर्म होती है और तीन रिसेसिव फॉर्म होती है। डोमिनेंट वाले डार्क स्किन कलर और रिसेसिव वाले लाइट स्किन कलर को प्रोड्यूस करने का काम करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस में, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस में इन्फ्लुएंस ऑफ एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट का प्रभाव भी होता है। अगर आप धूप में ज़्यादा टहलेंगे तो आपकी स्किन डार्क हो जाएगी, है ना। चलिए अब आते हैं प्लियोट्रॉपी। प्लियोट्रॉपी में क्या होता है कि एक सिंगल जीन, एक सिंगल जीन कई सारे कैरेक्टर को कंट्रोल करता है। ऐसे जीन को प्लियोट्रॉपिक जीन का नाम दिया जाता है। इसका एग्जाम्पल है फिनाइल कीटोन्यूरिया। फिनाइल कीटोन्यूरिया में एक जीन में म्यूटेशन हो जाता है जो gene enzyme phenyl alanine hydroxylase को कोड करने का काम करता है और इसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन भी हो जाता है एक character, reduction in hair and skin, skin pigmentation, ये भी यहाँ पर कैरेक्टर अफेक्ट हो जाते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन की अगर हम बात करें तो सेक्स डिटर्मिनेशन में आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है, हेंकिंग याद करना है। 1891 में इन्होंने आ, कुछ स्पेसिफिक न्यूक्लियर स्ट्रक्चर का पता लगाया था इंसेक्ट में स्पर्मेटोजेनेसिस के दौरान, और इन न्यूक्लियर स्ट्रक्चर को उन्होंने एक्स बॉडी का नाम दिया, लेकिन इसका सिग्निफिकेंस नहीं बता पाए। बाद में पता चला कि ये एक्स बॉडी एक्चुअली क्या है, एक्स क्रोमोसोम है, ठीक है। अब इंसेक्ट में, ज़्यादातर इंसेक्ट में जो मैकेनिज्म होती है वो एक्स ओ टाइप की पाई जाती है, और एक्स ओ टाइप की मैकेनिज्म की अगर हम बात करते हैं तो बेटा यहाँ पर जितने भी एग होते हैं सब में ऑटोसोम के अलावा एक एक्स क्रोमोसोम होता है, लेकिन अगर हम स्पर्म की बात करें तो 50% स्पर्म में एक्स क्रोमोसोम होता है और 50% में नहीं पाए जाते हैं। ग्रास होपर में एक्स ओ टाइप की सेक्स डिटर्मिनेशन प्रेजेंट होती है, जहां पर मेल में क्रोमोसोम का नंबर फीमेल की तुलना में एक कम होता है। अब अगर दूसरा हम यहाँ पर एग्जाम्पल लें X Y chromosome, X Y determination के बारे में, ठीक है, X Y, X Y type of sex determination, ये कहाँ पर मैमल में इंक्लूडिंग मैन एंड ड्रोसोफिला में भी ये मैकेनिज्म पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पर मेल और फीमेल में क्रोमोसोम का नंबर बराबर होता है, ठीक, ड्रोसोफिला में भी ये मैकेनिज्म पाई जाती है। अब एक्स और एक्स वाई टाइप दोनों ही मैकेनिज्म में मेल हेट्रोगैमिटी होती है, यानी मेल दो तरह के गैमीट बनाता है, फीमेल सिंगल टाइप के गैमीट का फॉर्मेशन करती है। लेकिन तीसरा बर्ड की अगर हम बात करते हैं तो बर्ड में जेड डब्ल्यू टाइप की मैकेनिज्म पाई जाती है, ठीक है। बर्ड की अगर बात करें तो बर्ड में जेड डब्ल्यू टाइप की मैकेनिज्म पाई जाती है, और बर्ड में जेड डब्ल्यू टाइप की जो मैकेनिज्म उसमें फीमेल हेट्रोगैमिटी, ठीक है, बर्ड में फीमेल हेट्रोगैमिटी पाई जाती है क्योंकि वहां पर फीमेल दो तरह के एग बनाती है, लेकिन मेल में दो तरह, मेल में जो स्पर्म होते हैं वो एक ही तरह के बनते हैं, एक ही तरह के बनते हैं। अब यहाँ पर बच्चे का जो सेक्स होता है ह्यूमन के केस में, genetic makeup of sperm that determine the sex of child. Her pregnancy में बच्चे के मेल या फीमेल होने की प्रोबेबिलिटी हमेशा 50% होती है, लेकिन हमारे समाज में जो फीमेल होती है उनको ब्लेम किया जाता है अगर वो लगातार लड़कियां पैदा होती हैं। Sex determination in honey bee, honey bee में जो सेक्स डिटर्मिनेशन होता है ये डिपेंड करता है number of set of chromosome के ऊपर। अगर क्रोमोसोम का एक सेट आया तो मेल बनेगा, दो सेट आए तो फीमेल बनेंगे। फीमेल दो तरह की हो सकती है, क्वीन या वर्कर हो सकती हैं। इनका फॉर्मेशन कैसे होगा, फर्टिलाइज्ड एग से होगा, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल बनेंगी और अनफर्टिलाइज्ड एग से मेल या ड्रोन का फॉर्मेशन होगा बाय मींस ऑफ पार्थिनोजेनेसिस। यहाँ पर जो फीमेल होती हैं वो डिप्लॉयड होती है, जिनमें 32 क्रोमोसोम होते हैं, और मेल जो होते हैं वो हैप्लॉयड होते हैं, उनमें 16 क्रोमोसोम होते हैं। फीमेल मियोसिस के द्वारा गैमीट बनाती है और मेल माइटोसिस के द्वारा गैमीट का फॉर्मेशन करते हैं मेल में। और ये जो मैकेनिज्म है इसे हम कह-, कहते हैं हैप्लोडिप्लॉयड सेक्स डिटर्मिनेशन सिस्टम। और इस सिस्टम की खास बात क्या है कि जो मेल होते हैं, ठीक है, मेल जो होते हैं बेटा, male do not have father and thus can not have son. ना तो इनके पापा होते हैं और ना ही लड़के होते हैं, लेकिन they have grandfather and can have grandson, लेकिन इनके दादा और पोते होते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग बात है।
म्यूटेशन क्या है? Alteration in DNA sequence is called mutation, इसी को म्यूटेशन का नाम दिया जाता है ना। Chromosomal aberration are commonly observe in the cancer cell, ठीक, क्रोमोसोमल एबरेशन कैंसर सेल में जनरली पाए जाते हैं। अगर single base pair of DNA में कोई चेंज हो रहा है तो इसे पॉइंट म्यूटेशन कहते हैं, जिसका एग्जांपल है sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia इसका एग्जांपल है। म्यूटेशन कॉज करने वाले एजेंट को म्यूटाजेन कहते हैं। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन एक म्यूटाजेन है जो म्यूटेशन को कॉज करता है। पेडिग्री एनालिसिस की बात कर देते हैं। पेडिग्री एनालिसिस क्या होती है बेटा? पेडिग्री एनालिसिस का मतलब होता है analysis of trait in the several of generation is called pedigree analysis. Pedigree में कुछ सिंबल यूज करते हैं, मेल के लिए स्क्वायर यूज करते हैं, फीमेल के लिए सर्किल यूज करते हैं, अनस्पेसिफाइड सेक्स के लिए हम ये बर्फी यूज कर लेते हैं। अफेक्टेड है तो डार्क कर देंगे, मेटिंग को एक लाइन से, रिलेटिव के बीच मेटिंग हो गई तो दो लाइन से रिप्रेजेंट करेंगे, पेरेंट को ऊपर और बच्चों को नीचे दिखाते हैं, और बच्चों का जो क्रम होता है बर्थ का वो लेफ्ट टू राइट रखते हैं। यानी अगर ये एक्स है और ये वाई है तो ये जो लड़की है इसकी उम्र ज़्यादा है, लड़के की उम्र कम है, ठीक है। और अगर कई सारे अनअफेक्टेड इंडिविजुअल हैं तो उनको अनस्पेसिफाइड सेक्स से इस तरीके से दिखा के और उनके बीच जो भी तीन चार पाँच जैसे तीन हमें बच्चे दिखाने हैं अनअफेक्टेड हैं तो हमने उनको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया, बर्फी के अंदर नंबर लिख दिया। पेडिग्री एनालिसिस क्यों करते हैं कि पेडिग्री से हम ट्रेस कर सकते हैं इनहेरिटेंस को या एबनॉर्मेलिटी या डिजीज का हम पता लगा सकते हैं। चलो अब जेनेटिक डिसऑर्डर जो होते हैं बेटा वो दो तरह के होते हैं, एक को हम कहते हैं मेंडेलियन और एक को कहते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। मेंडेलियन डिसऑर्डर कैसे होते हैं? ये होते हैं ड्यू टू अल्ट्रेशन और mutation in the single gene, ये सिंगल जीन के द्वारा होते हैं, ठीक है, सिंगल जीन, और इनको हम पेडिग्री एनालिसिस के द्वारा ट्रेस कर सकते हैं, जैसे haemophilia, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, colour blindness, phenylketonuria, thalassaemia, ये सब मेंडेलियन डिसऑर्डर के एग्जाम्पल होते हैं। मेंडेलियन डिसऑर्डर डोमिनेंट या रिसेसिव हो सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से ये सेक्स लिंक्ड हो सकते हैं या फिर ऑटोसोमल हो सकते हैं ना, सेक्स लिंक्ड या ऑटोसोमल हो सकते हैं। जैसे हीमोफीलिया एक एक्स सेक्स लिंक्ड ट्रेट होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पहली बीमारी आपको दिखाई गई ए वाला, ये मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी के लिए दिखाई गया जो कि ऑटोसोमल डोमिनेंट ट्रेट है, और दूसरा सिकल सेल एनीमिया आपको दिखाई गई है जो कि एक ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट यहाँ पर आपको दिखाई गई। कलर ब्लाइंडनेस की हम बात करते हैं बेटा, कलर ब्लाइंडनेस की अगर बात करें तो ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर होती है, और ये आठ परसेंट मेल और पॉइंट फोर परसेंट फीमेल में कलर ब्लाइंडनेस जनरली पाया जाता है, ठीक है। हीमोफीलिया की बात करें, ये भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, जहां पर कोई भी अगर सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है, एक्स सेक्स लिंक्ड, तो उसमें जो अनअफेक्टेड कैरियर फीमेल होगी उससे 50% मेल में ये बीमारी ट्रांसफर ही हो जाएगी, ठीक है। इस बीमारी में नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होती है, ठीक है, नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होती है। क्वीन विक्टोरिया जो थी इंग्लैंड की महारानी, वो भी हीमोफिलिक कैरियर थी, है ना, वो कैरियर थी इस बीमारी के लिए, इसलिए उनके लड़कों में ये बीमारी लगातार दिखाई दी। Sickle cell anaemia autosomal recessive trait का एग्जाम्पल होता है, ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट होता है ये, जहां पर जो H B S H B S individual होते हैं ये डिजीज फिनोटाइप शो करते हैं। बाकी जो H B A H B S individual होते हैं ये कैरियर होते हैं, इन्हें कैरियर का नाम दिया जाता है, इन्हें कैरियर का नाम दिया जाता है। और जो H B A H B A होते हैं वो नॉर्मल होते हैं। सिकल सेल एनीमिया में होता क्या है? This is cause by the substitution of glutamic acid by valine at the sixth position of beta chain of haemoglobin. Glutamic acid को वैलिन रिप्लेस करता, खूब पूछा जाता है, अच्छी तरीके से इसको याद करेंगे। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि codon G A G replace by G U G, ये नया सवाल यहाँ पर बन सकता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया। ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट होती है, जहां पर एक एंजाइम जो फिनाइल एलानिन को टायरोसिन में कन्वर्ट करता है उस एंजाइम की कमी हो जाती है, phenyl alanine hydroxylase, phenyl alanine hydroxylase enzyme की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से phenyl alanine phenyl pyruvic acid में चेंज हो जाता है और ब्रेन में एक्युमुलेट हो जाता है, जिससे मेंटल रिटार्डेशन, दिमागी कमजोरी हो जाती, बैलापन आ जाता है। साथ ही यूरिन के द्वारा बॉडी से बाहर जाता है क्योंकि किडनी के द्वारा इसका रीएब्जॉर्प्शन कम होता है। Thalassaemia autosomal recessive blood disease है और ये बीमारी तभी बच्चों में जाएगी जब अनअफेक्टेड दोनों पार्टनर कम से कम both the partner are unaffected carrier for the gene या हेटेरोजाइगस होने चाहिए। अब ये थैलासीमिया दो तरह का होता है, थैलासीमिया दो तरह का होता है, एक को कहते हैं अल्फा थैलासीमिया, एक को बीटा थैलासीमिया कहते हैं। अल्फा थैलासीमिया में अल्फा ग्लोबिन चेन अफेक्ट होती है और बीटा थैलासीमिया में बीटा चेन का प्रोडक्शन अफेक्टेड हो जाता है। यहाँ पर होता क्या है, reduced rate of synthesis of globin chain, globin chain की सिंथेसिस कम हो जाती है। अल्फा थैलासीमिया को दो जीन कंट्रोल करते हैं, H B A one, H B A two, जो क्रोमोसोम नंबर सोलह पे होते हैं। और जो हेमो थैलासीमिया बी होता है बेटा, इसको एक जीन कंट्रोल करता है एच बी बी, जो क्रोमोसोम नंबर इलेवन पर प्रेजेंट होता है। अब एक पॉइंट बहुत खास है कि थैलासीमिया, थैलासीमिया एक क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम है of synthesising too few globin molecule. लेकिन अगर सिकल सेल एनीमिया की बात करें तो sickle cell anaemia qualitative problem है जिसमें इनकरेक्टली फंक्शनिंग हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। क्लियर? अब आते हैं क्रोमोसोमल डिसऑर्डर। क्रोमोसोमल डिसऑर्डर कैसे होते हैं बेटा? क्रोमोसोमल डिसऑर्डर होते हैं एब्सेंस और एक्सेस और abnormal arrangement of one or more chromosome. Failure of segregation of chromatid during cell cycle result in the gain of loss of chromosome called aneuploidy. जैसे डाउन सिंड्रोम की बात करें तो यहाँ पर क्रोमोसोम नंबर 21 की एक एक्स्ट्रा कॉपी आ जाती है, टोटल क्रोमोसोम छियालीस या सैंतालीस हो जाते हैं। टर्नर सिंड्रोम में एक एक्स क्रोमोसोम का लॉस हो जाता है जिससे 45 क्रोमोसोम बचते हैं। इसी तरह से failure of cytokinesis after telophase stage result in increase of whole set of chromosome and this phenomena is known as polyploidy. Polyploidy condition is generally seen in the plant. तो एन्यूप्लॉइडी में फेलियर ऑफ द सेग्रीगेशन और पॉलीप्लॉइडी में फेलियर ऑफ द साइटोकाइनेसिस होता, साइटोकाइनेसिस हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर डाउन सिंड्रोम की बात करें, देखो Down syndrome, Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome, ये क्रोमोसोमल डिसऑर्डर के एग्जाम्पल। पहले डाउन सिंड्रोम की बात करते हैं।
डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, additional copy of chromosome number 21 आ जाती है, जिसे ट्राइसोमी ऑफ 21 कहते हैं। लैंगडन डाउन ने इस बीमारी को अठारह में पहली बार डिस्क्राइब किया था। क्या होता है इसमें? इसमें पार्शियली ओपन माउथ सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है, palm is broad, physical and mental development retarded हो जाता। फिगर भी आपको दिखाएगा, बैला बच्चा होगा एकदम, कंजेनाइटल हार्ट डिजीज होगी, मतलब सारी बीमारी इसको हो जाएगी। अब आते हैं यहाँ पर क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम केवल मेल में होता है, जहाँ पर टोटल क्रोमोसोम 47 हो जाते हैं, एक्स वाई की जगह एक्स एक्स वाई हो जाता है। ऐसे इंडिविजुअल में ओवरऑल मैस्कुलिन डेवलपमेंट होता है मेल की तरह, लेकिन फेमिनाइन डेवलपमेंट भी हो जाता है, फीमेल की तरह ब्रेस्ट डेवलप हो जाती है। ये देखो, ये मेल भाई साहब हैं और इनके ब्रेस्ट डेवलप हो गए बेचारे, क्या करें अभी। और ऐसे इंडिविजुअल स्टेराइल होते हैं, लो जीवन खत्म हो गया यहीं पे। टर्नर सिंड्रोम की बात करें, टर्नर सिंड्रोम केवल फीमेल में होता है। नॉर्मल फीमेल में दो एक्स क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन इनमें एक एक्स क्रोमोसोम कम हो जाता है, जिससे 45 बचते हैं, एक्स ओ लिखते हैं, वो मतलब जीरो। ऐसी फीमेल भी बेचारी, ये देखो इनका जीवन भी खत्म, स्टेराइल हो जाती हैं। ओवरीज आर रूडिमेंट्री, ओवरी विकसित ही नहीं हो पाती, अल्प विकसित रह जाती हैं। दूसरे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर है ना, इनके पास सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर जो डेवलप होने चाहिए थे वो डेवलप नहीं हुई है।